Hello students, welcome back. और इस वीडियो में अपन बात करेंगे leveling effect of water, जो कि आयनिक इक्विलिब्रियम का एक टॉपिक है, राइट। सो, ये जो leveling effect of water है ये strong acids and strong bases के लिए बोला जाता है, ऑलराइट। तो सबसे पहले अपन इसका कॉन्सेप्ट देखेंगे और उसके बाद देखेंगे कि वाटर का levelling effect strong and, uh, strong acids पे किस तरीके से एक्ट करता है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो वर्ड है लेवलिंग, इसका मतलब होता है लिमिट करना, ऑलराइट। इसका मतलब होता है लिमिट करना। तो वाटर क्या करता है, स्ट्रॉन्ग एसिड्स की जो डिग्री ऑफ डिसोसिएशन है उसको लिमिट कर देता है। वो अपन देखेंगे कैसे। लेकिन अगर एक बेसिक रिएक्शन की बात करें तो let's suppose अपने पास कोई एक एसिड है और इस एसिड को अपन ने कोई एक सॉल्वेंट में डिसॉल्व किया, ऑलराइट। यहाँ पे कोई भी एक सॉल्वेंट हो सकता है, वाटर हो सकता है। तो इनके बीच में रिएक्शंस होंगी और उस रिएक्शन से बनेगा प्रोडक्ट, ऑलराइट। सो इस रिएक्शन से एसिड ने सॉल्वेंट के साथ में रिएक्शन किया और यहाँ पे प्रोडक्ट बना। अब अपन देखें कि यहाँ पे ये जो इक्विलिब्रियम स्टेब्लिश हो रहा है वो किस डायरेक्शन में ज़्यादा शिफ्टेड होगा, ये अपने को कैसे पता चलेगा। तो अपन ऐसे बोल सकते हैं कि एसिड अगर सॉल्वेंट से बहुत अच्छे से रिएक्ट करेगा तो प्रोडक्ट का जो अमाउंट है वो ज़्यादा बनेगा, और अपन बोल सकते हैं कि ये जो इक्विलिब्रियम है ये फॉरवर्ड शिफ्टेड होगा। और इससे ये कंक्लूजन निकलता है कि अगर एसिड बहुत अच्छे से रिएक्ट कर रहा है तो ये एक स्ट्रॉन्ग एसिड माना जाएगा, ऑलराइट। अब स्ट्रॉन्ग एसिड कब अपनी एसिडिक नेचर अच्छे शो कर पाएगा, जब सॉल्वेंट अच्छा बेस हो, क्योंकि यहाँ पे एक एसिड बेस रिएक्शन होगी तो सॉल्वेंट जितना अच्छा बेस होगा ये रिएक्शन उतनी ही ज़्यादा अच्छे से हो पाएगी, उतनी ही अच्छे से फॉरवर्ड डायरेक्शन में शिफ्ट हो पाएगी और उतने ही ज़्यादा प्रोडक्ट बनेंगे। और यहाँ पे जो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट होगा, जिसको अपन के ए बोल सकते हैं, which is known as acid dissociation constant, उसकी वैल्यू भी उतनी ही ज़्यादा होगी, ऑलराइट। सो, uh, क्लियरली एसिड की जो एसिडिक स्ट्रेंथ है वो उसके सॉल्वेंट पे डिपेंड कर रही है, ऑलराइट। अपन क्या करते हैं, let's suppose अपने पास एक एसिड है एच सी एल और इस एसिड को अपन ने डिसॉल्व किया वाटर में। सो, इसके डिसॉल्व करने से क्या होगा कि एच सी एल अपना एच प्लस लूज़ करेगा और उस एच प्लस को एच टू ओ एक्सेप्ट करेगा, जिसकी वजह से एक सी एल माइनस आयन बनेगा और एक H three O positive ion बनेगा। ये जो H three O positive ion है इसको अपन बोलते हैं हाइड्रोनियम आयन।
ऑलराइट, और ये जो हाइड्रोनियम आयन है इसका अगर स्ट्रक्चर की बात करें तो H plus को H2 के मॉलिक्यूल ने एक्सेप्ट किया है। ऑलराइट, और वो क्यों किया? क्योंकि ऑक्सीजन के पास एक पार्शियल नेगेटिव चार्ज होता है due to its internal polarisation, इसकी वजह से H plus को वो अपने पास में बॉन्ड कर लेता है। और ये जो बनने वाला मॉलिक्यूल है which is known as hydronium ion, it's very stable molecule. ये अगर स्टेबल मॉलिक्यूल है तो ये जो इक्विलिब्रियम है ज़्यादा ये फॉरवर्ड डायरेक्शन में शिफ्टेड होगा। और असल में यहाँ पे क्या होता है कि रिएक्शन इतनी अच्छी होती है कि HCl के जितने भी मॉलिक्यूल्स होते हैं वो लगभग सारे डिसोसिएट हो जाते हैं। ऑलराइट, सो HCl almost सारे HCl के मॉलिक्यूल्स अपना H plus loose कर देते हैं, एंड that means यहाँ पे जो HCl है वो एक स्ट्रॉन्ग एसिड के जैसे एक्ट कर रहा है। ऑलराइट, अब अगर अपन एक टेक्निकल टर्म की बात करें which is alpha, and this is known as degree of dissociation. और इसके, इसका फॉर्मूला अपन लिख सकते हैं कि dissociated moles divided by initial moles. Initial moles जितने थे उसमें से कितने मोल डिसोसिएट हो गए, इनका जो रेशियो है this is known as degree of dissociation. अब मैं यहाँ पे बोल रहा हूँ कि HCl almost पूरा डिसोसिएट हो गया, तो अपन बोल सकते हैं कि let's suppose initially HCl के N not moles थे और सारे मोल्स डिसोसिएटेड हो, डिसोसिएट हो गए, तो dissociated moles are also N naught, that means alpha is equals to one, almost equals to one. तो यहाँ पे जो HCl है उसका डिग्री ऑफ डिसोसिएशन हुआ वन इन वाटर, क्योंकि यहाँ पे बहुत अच्छे से रिएक्शन हो पा रही है और इसकी वजह से इक्विलिब्रियम फॉरवर्ड शिफ्टेड है और यहाँ पे HCl का डिग्री ऑफ डिसोसिएशन वन है। अब, अब अगर अपन सेम सिचुएशन में H two S O four को रखते हैं तो H two S O four को जब वाटर में डिसोल्व किया जाता है तो H two S O four के भी ऑलमोस्ट सारे मॉलिक्यूल्स डिसोसिएट हो जाते हैं, सभी मॉलिक्यूल्स इसके H plus loose कर देते हैं और यहाँ पे भी H S O four minus और हाइड्रोनियम आयन बनता है। और यहाँ पे भी जब चेक किया जाता है तो पता लगता है कि इसका डिग्री ऑफ डिसोसिएशन भी वन है, मतलब H two S O four के जितने भी मोल्स थे उसको जब वाटर में डिसोल्व किया गया तो सारे के सारे मोल्स ने H plus, अ, रिलीज कर दिया, डिसोसिएट हो गया, वो पूरा का पूरा आयोनाइज हो गया, तो इसका भी डिग्री ऑफ डिसोसिएशन वन है। सो, अगर यही प्रोसेस अगर अपन रिपीट करें, ले suppose N H three, N, H N O three में, या फिर इसको रिपीट करें H C L O four में, या फिर इसको रिपीट करें एच बी आर में, एच आई में, एंड सो ऑन। सो ये जो सारे के सारे एसिड्स हैं ये वाटर में अल्फा इक्वल्स टू वन रखते हैं, सब के सब ऑलमोस्ट पूरे डिसोसिएट हो जाते हैं और इसी को leveling effect of water बोलते हैं। और ये स्ट्रॉन्ग एसिड्स पे एक्ट करता है। असल में वाटर क्या करता है, सभी स्ट्रॉन्ग एसिड्स को सेम डिग्री ऑफ डिसोसिएशन पे रखता है, वो सेम डिग्री तक उसको उनको डिसोसिएट करता है, सबका अल्फा वो वन रखता है। And this is known as levelling effect of water on strong acids. Strong bases में भी यही होगा, स्ट्रॉन्ग बेसेस को जब वाटर में डिसॉल्व किया जाता है तो सारे के सारे स्ट्रॉन्ग बेसेस के मॉलिक्यूल्स 100% डिसोसिएट हो जाते हैं ऑलमोस्ट, और इनकी वजह से उनका भी डिग्री ऑफ डिसोसिएशन 1 होता है। सो, सभी स्ट्रॉन्ग एसिड्स को, सभी स्ट्रॉन्ग बेसेस को वाटर सेम डिग्री से डिसोसिएट करता है and this is known as levelling effect of water. Alright, क्योंकि वाटर, uh, स्ट्रॉन्ग एसिड्स और स्ट्रॉन्ग बेसेस की जो, uh, स्ट्रेंथ है उसको लिमिट करता है, और इसीलिए अपने पास एक पॉइंट टू रिमेंबर स्टेटमेंट है, in water all the strong acids and bases are ionized up to same extent and this effect is known as levelling effect of water. Alright, so जैसे मैंने बोला कि, अ, जितने भी स्ट्रॉन्ग एसिड्स होंगे और जितने भी स्ट्रॉन्ग बेस होंगे इनको अगर वाटर में डिसॉल्व किया जाता है विच इज़ अ सॉल्वेंट, तो यहाँ पे सभी स्ट्रॉन्ग एसिड्स और सभी स्ट्रॉन्ग बेस ऑलमोस्ट पूरे डिसोसिएट हो जाते हैं और सबका जो अल्फा है डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन वो लगभग सेम है, होता है, और इसीलिए this is known as levelling effect of water. So guys, I hope आपको ये टॉपिक बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। जैसे मैंने बोला कि इस टॉपिक में सिर्फ दो पॉइंट हैं कि वाटर में कोई भी स्ट्रॉन्ग बेस या कोई भी स्ट्रॉन्ग एसिड को आप डिसॉल्व करोगे सभी के सभी सेम एक्सटेंट तक आयोनाइज होंगे and this is levelling effect of water. So guys, this is it in this video. अगर कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you very much.